SUBSCRIBE कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम रेलगाड़ी से संबंधित जो प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं दोस्तों वो प्रश्न इस वीडियो के अंदर हम सोल्व करने वाले हैं। दोस्तों ये जो प्रश्न है दोस्तों ये पिछले एग्जामों के अंदर पूछे गए प्रश्न हैं और दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो बिना देरी किए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जो वीडियो को लाइक कर दे, साथ में अगर आप चैनल पर नए आए तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर दे और बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। तो दोस्तों बिना देरी किए वीडियो शुरू करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है आपके सामने, 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाते हुए railway लाइन के पास खड़े व्यक्ति को कितनी देर में पार करेगी? दोस्तों क्वेश्चन railway परीक्षा 2006 में पूछा गया है। आप देख सकते हैं रेलगाड़ी की जो लंबाई दे रखी है यहाँ पर 100 मीटर है दोस्तों। उसके बाद उसकी जो चाल है दोस्तों वो 30 किलोमीटर प्रति घंटा है। दोस्तों एक खड़े व्यक्ति को अगर रेलगाड़ी पार करेगी तो उसमें उस व्यक्ति की लंबाई इंक्लूड नहीं होगी, केवल रेलगाड़ी की लंबाई आएगी। दोस्तों हमको निकालना है समय कि कितने सेकंड में वो उस व्यक्ति को पार करेगी। कहने का मतलब हमको समय निकालना है। तो दोस्तों हम जानते हैं समय का जो सूत्र होता है वो दूरी बटा हुआ चाल होता है और दूरी हमको दे रखी रेलगाड़ी की 100 मीटर और चाल हमको दे रखी 30 किलोमीटर प्रति घंटा। अब दोस्तों मेन बात यह है कि जो चाल दे रखी वो 30 किलोमीटर प्रति घंटा में दे रखी है, हमको इसको 30 को जो है मीटर पर सेकंड में बदलना है। चाल को दोस्तों हमको मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, तो हमको चाल को मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए दोस्तों पाँच बटा अठारह का हमको गुणा करना पड़ेगा। अब पाँच बटा अठारह का गुणा करेंगे तो दोस्तों ये कट रहे छः के पहाड़े से छः तिया अठारह और छः पंजे तीस, ये कट जाएंगे। ऊपर पाँच और पाँच का गुणा हो जाएगा दोस्तों पच्चीस बटा तीन। तो ये जो चाल आएगी दोस्तों ये आ जाएगी हमारे मीटर पर सेकंड में। तो दोस्तों हमको सबसे पहले जो चाल है उसको मीटर पर सेकंड में बदलना है, क्योंकि दोस्तों समय जो होगा वो सेकंड में आएगा, घंटे में नहीं आएगा, इसलिए हमको चाल को भी मीटर पर सेकंड में बदलना है। अब दोस्तों हमको निकालना है समय। हम जानते हैं दोस्तों समय का सूत्र क्या होता है, तो दूरी बटावा चाल जो है वो समय का सूत्र होता है। अब दूरी कितनी है, तो रेलगाड़ी की जो दूरी लंबाई है वही दोस्तों दूरी होगी, बटावा चाल हमने निकाल ली पच्चीस बटावा तीन, तो तीन चले जाएंगे दोस्तों ऊपर, यहाँ पर अपॉन में जो तीन होंगे वो चले जाएंगे यहाँ ऊपर, तो हमारे पास आ गया सौ गुणा तीन बटावा पच्चीस। अब पच्चीस के पहाड़े से सौ कट जाएंगे दोस्तों चार बार में, तो चार इंटू तीन, चार को तीन से गुणा करेंगे तो दोस्तों हमारे पास आंसर आ जाएगा बारह सेकंड। तो एक खड़े व्यक्ति को पार करने में रेलगाड़ी द्वारा समय लिया जाएगा बारह सेकंड। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारे करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों समझ में आ गया होगा क्वेश्चन, आपको कुछ नहीं करना है, चाल को आपको मीटर पर सेकंड में बदलना है, किससे गुणा करके, पाँच बटावा अठारह से गुणा करके। अगर मीटर पर सेकंड को वापस किलोमीटर प्रति घंटा में बदलना है तो हम अट्ठारह बटावा पाँच का गुणा करेंगे, उल्टा कर देंगे दोस्तों, उसी का उल्टा से गुणा करेंगे तो जो चाल है वो किलोमीटर प्रति घंटा में बदल जाएगी। और समय का जो सूत्र होता है वो दूरी बटावा चाल होता है, और जो दोस्तों चाल का जो समय होता है वो दूरी बटावा समय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं दोस्तों, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। सेकंड क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। दूसरा जो क्वेश्चन है, एक सौ इकहत्तर मीटर लंबी रेलगाड़ी 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दो सौ उनतीस मीटर लंबे पुल को कितने समय में पार करेगी? दोस्तों ये भी railway परीक्षा 2006 में पूछा गया प्रश्न है। जो रेलगाड़ी की लंबाई है दोस्तों एक सौ इकहत्तर मीटर लंबी है और दोस्तों पुल की लंबाई दो सौ उनतीस मीटर दे रखी है और आपको चाल दे रखी है, समय निकालना है। तो दोस्तों पुल को पार करने में जो समय लगी तो इसमें समय का सूत्र वही लगाना, आपको दूरी बटा हुआ चाल लगाना है। और दोस्तों दूरी जो होगी उसमें ये रेलगाड़ी की और पुल की दोनों की लंबाइयाँ प्लस हो जाएगी। तो सबसे पहले दोस्तों हमको जो चाल दे रखी है उसको हम मीटर पर सेकंड में बदल लेते हैं। तो 45 को गुणा कर लेंगे पाँच बटा अठारह से, तो ये कट रहे हैं छः के पहाड़े से, छः तीन अठारह, तीन के पहाड़े से कट रहे हैं दोस्तों, ये तीन छंग अठारह हो रहे हैं और इधर हो रहे हैं दोस्तों। वापस सॉल्व कर लेते हैं। ये हो रहा है पैंतालीस को मीटर पर सेकंड में बदलेंगे, पाँच बटा अठारह से गुणा करेंगे, तीन के पहाड़े से अठारह कट रहे हैं, तीन छंग अठारह और तीन के पहाड़े में पैंतालीस आते पंद्रह बार में, तीनों पंज पंद्रह तीन पैंतालीस, वापस तीन के पहाड़े में छः आते दो बार में और तीन के पहाड़े में पंद्रह आते पाँच बार में। वापस पाँच को पाँच से गुणा करोगे तो दोस्तों हो जाएंगे दस, पाँच को पाँच से गुणा करोगे तो यहाँ आ जाएंगे पच्चीस और बटाव में यहाँ आ जाएगा आपके दो, मतलब जो चाल आएगी दोस्तों वो पच्चीस बटावा दो मीटर पर सेकंड आ जाएगी। चाल जो आएगी वो पच्चीस बटावा दो मीटर पर सेकंड आएगी। फिर क्या करना दोस्तों, हमको जो टोटल जो दूरी है दोस्तों दोनों की जुड़ जाएगी। एक सौ इकहत्तर किलोमीटर जो है वो railway की लंबाई है प्लस जो पुल की लंबाई है दो सौ उनतीस मीटर है, दोनों को जोड़ेंगे हम तो नौ और देख दस का जीरो, सात आठ नौ दस का जीरो, हासिल का एक, तीन और एक चार, चार सौ मीटर जो है वो कुल दूरी आ जाएगी। तो समय आ जाएगा चार सौ बटाव में चाल हो जाएगी पच्चीस और दो चले जाएंगे यहाँ ऊपर, पच्चीस के पहाड़े से कट जाएंगे तो कितनी बार में कटेंगे, पच्चीस चौक सौ, चार बार में सौ आ रहे हैं तो चार सौ आ जाएंगे बत्तीस बार में। कितनी बार में आ रहे हैं दोस्तों? चार सौ आ जाएंगे सोलह बार में। यहाँ पर सोलह बार में, और सोलह को दो से गुणा कर लेंगे, सोलह दूनी बत्तीस सेकंड। तो दोस्तों उस पुल को पार करने में रेलगाड़ी को समय लगेगा बत्तीस सेकंड। तो ऑप्शन आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बत्तीस सेकंड। दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है, एक सौ पिचहत्तर, एक सौ पच्चीस मीटर लंबी रेलगाड़ी साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलकर एक पुल को 30 सेकंड में पार कर लेती है। पुल की लंबाई कितनी है? दोस्तों इसमें पुल की लंबाई निकालनी है आपको। सबसे पहले जो रेलगाड़ी की चाल दे रखी है वो दे रखी है दोस्तों 60 किलोमीटर प्रति घंटा। तो 60 किलोमीटर प्रति घंटा को सबसे पहले हमको बदल लेना है मीटर पर सेकंड में। तो 60 को गुणा कर देंगे दोस्तों पाँच बटावा अठारह से, तो अठारह के पहाड़े में साठ आते हैं, अठारह ये कट रहे हैं दोस्तों छः के पहाड़े में छः तिया अठारह बार में, और ये दस बार में कट रहा है तो दस और पाँच को गुणा करेंगे तो यहाँ हो जाएंगे हमारे पास पचास बटावा में तीन। तो पचास बटावा तीन जो है यहाँ पर हमारे चाल आ जाएगी। उसके बाद दोस्तों पचास बटावा तीन मीटर पर सेकंड हमारे पास चाल आ गई है ये। अब क्या है कि जो रेल एक पुल को पार करने में तीस सेकंड का समय लग रहा है, तो दोस्तों पुल को पार करने में कितना लग रहा है? तीस सेकंड का समय। मान लेते हैं हम रेलगाड़ी की लंबाई कितनी दे रखी है, एक सौ पच्चीस मीटर, प्लस पुल की जो लंबाई है दोस्तों वो मान लेते हैं एक्स मीटर, और जो चाल आई है हमारे पास वो आई है पचास बटावा तीन, और दोस्तों इसको समय लग रहा है तीस सेकंड। ऐसा आपको सोल्व करना है। एक सौ पच्चीस तो हो जाएगा दोस्तों रेलगाड़ी की लंबाई, एक्स हो जाएगी पुल की लंबाई, और पचास बटावा तीन हो जाएगी चाल। तो दोस्तों ये तीन जो ये पचास बटावा तीन इधर तीस की साइड पे जाएंगे तो इधर गुणा में हो जाएंगे, पचास बटावा तीन गुणे में हो जाएगा यहाँ से कट के, तो ये तीन के पाड़े से कट जाएंगे, तीस कट जाएंगे दस बार में, तो दस को गुणा करेंगे पचास से ये हो जाएंगे पाँच सौ। तो यहाँ पर आगे सोल्व करेंगे, एक सौ पच्चीस प्लस एक्स तो यहाँ पर बच ही जाएगा, बराबर में बच जाएंगे आपके पाँच सौ, और फिर एक्स का मान निकालोगे तो ये एक सौ पच्चीस उधर भेज देंगे तो माइनस के हो जाएंगे एक सौ पच्चीस, और पाँच सौ में से एक सौ पच्चीस अगर माइनस करते तो दोस्तों कितना आता है तीन सौ पिचहत्तर मीटर। तो यहाँ पर जो पुल की जो लंबाई होगी दोस्तों वो तीन सौ पिचहत्तर मीटर, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रेलगाड़ी 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रही है। एक रेलगाड़ी 30 किलोमीटर पर घंटा के हिसाब से चल रही है। एक व्यक्ति उसी दिशा में पटरियों के समांतर 15 किलोमीटर की प्रति घंटा की गति से दौड़ रहा है। यदि रेलगाड़ी उस व्यक्ति को 48 सेकंड में पार करे तो रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है? रेलगाड़ी की लंबाई निकालनी है दोस्तों। सबसे पहले क्या है कि जो रेलगाड़ी और जो व्यक्ति है दोस्तों, वो दोनों जो है वो एक ही दिशा में दौड़ रहे हैं, एक ही दिशा में चल रहे हैं। तो दोनों एक ही दिशा में होंगे तो उनकी जो चाल होगी दोस्तों, वो जो उनकी चाल होगी वो क्या हो जाएगी दोस्तों, माइनस होगी। ये बात आपको ध्यान रखना। अगर दोनों की दिशा एक ही है तो चाल माइनस होगी। अगर एक दोनों की दिशाएं विपरीत है, एक इस दिशा से आ रहा है, एक इस दिशा से आ रहा है, तो जो चाल होगी दोस्तों वो क्या होगी, प्लस होगी। ये बात आपको ध्यान रखना है। दोनों एक ही दिशा में चल रहे हैं तो चाल माइनस होगी और दोनों अगर विपरीत दिशाओं में चल रहे हैं तो चाल प्लस होगी। तो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सबसे पहले जो चाल है दोनों की, वो दोनों की चाल दोनों एक ही दिशा में जा रहे हैं तो दोनों की चाल माइनस हो जाएगी। तीस में से माइनस कर लेते पंद्रह, तो हमारे पास चाल आ जाएगी पंद्रह मीटर, पंद्रह किलोमीटर पर हावर, पंद्रह किलोमीटर पर हावर ये आ जाएगी हमारे पास चाल। उसके बाद दोस्तों चाल आ जाएगी हमारे पास पंद्रह किलोमीटर पर हावर। अब उस पंद्रह को हमको बदलना है दोस्तों मीटर पर सेकंड में, तो पाँच बटा अठारह से गुणा कर लेंगे। अब ये तीन के पहाड़े से कट रहे तीन छंग अठारह और तीनों पंजों पंद्रह, पाँच को पाँच से गुणा करेंगे पच्चीस बटावा छः, तो पच्चीस बटावा छः तो आ जाएगी हमारी चाल मीटर पर सेकंड में, ये तो आ जाएगी हमारी चाल। अब दोस्तों रेलगाड़ी जो है एक दूसरे को, व्यक्ति को और रेलगाड़ी को दोनों को आपस में क्रॉस करने में 48 सेकंड का समय लग रहा है। तो मान लेते हैं रेलगाड़ी की लंबाई एक्स मान लेते हैं दोस्तों, क्योंकि व्यक्ति की कोई लंबाई नहीं होती तो रेलगाड़ी की एक्स मान लेते हैं। चाल मा आ गई हमारे पास पच्चीस बटा छः, छः को हम भेज देते हैं ऊपर और बराबर समय लग रहा है 48 सेकंड। अब इसको सोल्व करना है, बस समय हो जाएगा 48 सेकंड। अब ये 25 जो है इधर भेज देंगे हम, तो 25 इधर भेजेंगे अगर हम तो x बराबर हो जाएगा 48 के साथ में 25 का गुणा हो जाएगा और ये जो x के गुणे में 6 है वो इधर भाग में आ जाएगा। अब 6 को 6 के पाड़े में 48 आते हैं आठ बार में, तो x बराबर आ जाएगा हमारा आठ इंटू पच्चीस। अब दोस्तों 25 को हम आठ से गुणा करेंगे तो पच्चीस चौक सौ और 25 को आठ से गुणा करेंगे 200, तो हमारे पास 200 मीटर जो है वो रेलगाड़ी की लंबाई आ जाएगी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। दो मालगाड़ियाँ जिनमें से प्रत्येक 500 मीटर लंबी है, दो मालगाड़ियाँ दोस्तों प्रत्येक 500 मीटर लंबी है तो दोनों की लंबाई हो जाएगी 1000 मीटर। एक दूसरे के विपरीत दिशा में चल रही है दोनों दोस्तों, विपरीत दिशा में, कहने का मतलब आमने सामने ऐसे चल रही है। दोनों की चाल देर की 45 किलोमीटर घंटा और 30 किलोमीटर पर घंटा, तो धीमी गति वाली रेलगाड़ी दूसरी गाड़ी के चालक को कितनी देर में पार कर जाएगी? तो दोस्तों सबसे पहले दोनों विपरीत दिशाओं में चल रही है तो चाल को प्लस कर देंगे, 45 और 30 को हम प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, 75 किलोमीटर पर घंटा। 45 और 30 को प्लस कर देंगे। फिर दोस्तों इसको हमको बदलना है दोस्तों, इधर आ जाएगी चाल जो आएगी हमारे पास पिचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, इसको मीटर पर सेकंड में बदलेंगे तो पाँच बटा अठारह कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम काट रहे हैं, जैसे कट रहे हैं छः तीन के पहाड़े से कट रहे हैं, तीन छंग अठारह होते हैं, तीन दूनी छः और तीनों पंजों पंद्रह, पच्चीस बार में। अब ये कट रहे हैं वापस, अब किसी से नहीं कट रहे, पच्चीस को पाँच से गुणा करेंगे तो पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस बटा हुआ छः, तो ये तो आ जाएगी दोस्तों हमारी औसत चाल एक सौ पच्चीस बटा छः, ये आ जाएगी मीटर पर सेकंड में। उसके बाद दोस्तों अब जो दोनों मालगाड़ियाँ जो है प्रत्येक की जो लंबाई है दोस्तों वो 500 मीटर है, तो दोनों की लंबाई अगर प्लस कर देंगे तो 500 और 500 कितना हो जाएगा दोस्तों, 1000 मीटर। और जो चाल आएगी वो दोस्तों अपॉन में आ जाएगी, हमको समय निकालना है तो 125 और जो 6 है दोस्तों वो चले जाएंगे यहाँ ऊपर, 6 चले जाएंगे ऊपर। अभी कट रहे हैं दोस्तों 25 के पहाड़े में जो है 125 आते हैं पाँच बार में, और 25 के पहाड़े में 1000 आते हैं पच्चीस चौक सौ और चालीस बार में। फिर वापस दोस्तों क्या बच रहा है, चालीस इंटू छः बटावा में पाँच, पाँच के पहाड़े से कट जाएंगे चालीस आठ बार में, आठ इंटू छः, आठ को गुणा करेंगे छः से तो अड़तालीस सेकंड, तो अड़तालीस सेकंड हमारा आंसर आ जाएगा option number C. Next question है, एक रेलगाड़ी एक खंबे को 20 सेकंड में पार करती है, एक खंबे को 20 सेकंड में पार करती है, 100 मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को 30 सेकंड में पार करती है, रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है? दोस्तों ये बैंक पीओ 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है कि एक खंबे को दोस्तों 20 सेकंड में पार कर रही है, तो खंबे की जो लंबाई होती है उसको हम नहीं गिनते, केवल रेलगाड़ी की लंबाई को ही गिना जाता है। तो जो खंबे को पार करने में 20 सेकंड लग रहे तो रेलगाड़ी की लंबाई हो गई एक्स और उसमें समय लग रहा 20।
बराबर दोस्तों रेल जो प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म कितना है, 100 मीटर लंबा है, तो 100 मीटर तो लंबाई प्लेटफॉर्म की हो जाएगी, प्लस एक्स मीटर लंबाई जो है वो रेल की हो जाएगी। यहाँ पर रेलगाड़ी की लंबाई एक्स मीटर और इसको पार करने में समय लग रहा है 30 सेकंड। दोस्तों हमने क्या किया, दो कंडीशन हमको दे रखी है, तो दोनों कंडीशन में हमको चाल का सूत्र लगा दिया। हमने लगा दिया चाल बराबर चाल। कहने का मतलब जब रेलगाड़ी खंबे को पार करेगी या फिर प्लेटफॉर्म को पार करेगी तो उसकी चाल जो होगी दोस्तों समान होगी, चाल नहीं बदलेगी। अब चाल का सूत्र क्या होता है, तो दूरी बटा हुआ समय। इसमें भी चाल का सूत्र क्या होता है, दूरी बटा हुआ समय। अब जब रेलगाड़ी खंबे को पार कर रही है तो दूरी केवल रेलगाड़ी की लंबाई ही होगी, इसमें खंबे की लंबाई दूरी में नहीं आएगी, केवल रेलगाड़ी की लंबाई दूरी में आएगी। और समय हो जाएगा दोस्तों 20 सेकंड, जो किसके बराबर हो जाएगा, 100 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है तो 100 मीटर लंबाई प्लेटफॉर्म की हो जाएगी, उसमें रेलगाड़ी की लंबाई जुड़ जाएगी और बटाव में उसको समय लग जाएगा 30 सेकंड। तो ये दोनों कंडीशन में चाल जो है बराबर होगी। अब दोस्तों इसको सोल्व करने के लिए क्या करेंगे, हम वर्ज गुणा करेंगे, 30 का गुणा करेंगे एक्स से तो ये हो जाएगा हमारे पास तीस एक्स, बीस का गुणा करेंगे 100 से तो ये हो जाएंगे 2000 और 20 का गुणा करेंगे एक्स से तो बीस एक्स। अब दोस्तों ये बीस एक्स को अगर हम इधर भेज देते हैं तो तीस एक्स में से ये बीस एक्स जो होंगे वो माइनस हो जाएंगे बराबर 2000। अब तीस एक्स में से बीस एक्स माइनस करेंगे तो दस एक्स बराबर दो हज़ार आ जाएंगे और एक्स बराबर करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे दस का भाग चला जाएगा दो सौ, एक्स बराबर दो सौ मीटर। तो 200 मीटर जो होगी दोस्तों वो रेलगाड़ी की लंबाई हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 60 किलोमीटर पर घंटा के हिसाब से एक गतिमान एक्सप्रेस 750 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक सिग्नल पोस्ट को पार करने में कितना समय लेगी। दोस्तों ये क्वेश्चन हमने फर्स्ट ही फर्स्ट में सोल्व किया था, उसी टाइप से चाल दे रखी 60 किलोमीटर प्रति घंटा, तो उसको मीटर पर सेकंड में बदल लेंगे। अब ये कट रहे दोस्तों तीन छः के पहाड़े में छः तिया अठारह और ये कट रहा है दस बार में, दस को गुणा करेंगे दोस्तों पाँच से तो पचास बटावा तीन मीटर पर सेकंड आ जाएगी हमारे पास रेलगाड़ी की चाल। अब उसके बाद 750 मीटर लंबाई की रेलगाड़ी दे रखी है, सिग्नल पोस्ट को पार करने का समय निकालना है। दोस्तों सिग्नल पोस्ट की कोई लंबाई नहीं होती, इसकी जो रेलगाड़ी की लंबाई होगी वही लंबाई इसमें आएगी। तो रेलगाड़ी की लंबाई हो जाएगी कितनी दे रखी है दोस्तों, रेलगाड़ी की लंबाई दे रखी है 750, तो 750 बटावा चाल हो जाएगी 50 और बटावा के तीन चले जाएंगे ऊपर, इस जीरो से ये जीरो कट जाएगा दोस्तों, क्या आ जाएगा पिचहत्तर इंटू तीन बटावा पाँच। अब पाँच के पहाड़े से पिचहत्तर कट जाएंगे, पाँच एकम पाँच और पाँच पाँच पच्चीस, पंद्रह बार में। तो ये हो जाएगा पंद्रह इंटू तीन, पंद्रह को तीन से गुणा करेंगे दोस्तों पैंतालीस सेकंड। ऑप्शन नंबर डी जो है हमारा सही आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी पैंतालीस सेकंड, पैंतालीस सेकंड में उसको पार कर लेगी। तो दोस्तों ये थे हमारे रेलगाड़ी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं दोस्तों, और इन्हीं प्रश्नों में से अक्सर एग्ज़ाम में क्वेश्चन मिलते हैं दोस्तों। यही सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हमने सेलेक्ट करके आपको बताए हैं दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दे दोस्तों, और अधिक क्वेश्चन देखने के लिए आप हमारे चैनल की playlist में जाके देख सकते हैं दोस्तों। और अगर आप चैनल पर नए आए तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर दे, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।